हेलो आज आप नमस्कार सास्त्रीकाल दोस्तों और मेरा नाम है राज कुछपा और आप देख रहे हैं रॉयल फीडिस वीडियोग चैनल आप ही का चैनल है दोस्तों और आज मैं आपके लेकर आया हम मल्टी सेट अप मल्टी सेट अप जो की चार सेटलाट आपकों है और छे सबसे पहले तो मैं आपको सबसे पहले तो मैं आपको चार सेटलाइट है पताऊँगा जो की है हमारी जीडिस सत्रा तेरामे डिग्री सी बेंड दूस्य सेटलाइट है जी सेट थर्टी जिसके अर्बिटल लोकेशन है तेरा सी डिग्री और तीसरी सेटलाइट है एफिस्टार सेवेंड जिस पर बच्चों के बहुत अच्छे कार्ण चैनल आती है एफिसरी सेटब करेंगे जी सेट्ट थर्टी के साथ में सेंटर में हमारा जीडिसरी रहेगा बागी सब साइटे लेंगी और चौती सेटी लाइट है हमारी इंटल सेट ट्वेंटी जिसके अर्विटल सू के लोकेशन है अर्चाट डिग्री 68 इस्ट तो मैं आपको चारो वीडियो फूल बारे करना वही अम्रोध है वीडियो फूल वाच की या करें वीडियो तोड़ी लंबी हो जाए उसके लिगा अफी चाहूँदा वाफिष सारी चीजे बताऊंगा वीडियो फूल वाच करना मेरी को नियर एख जहां सब्रदेश स मेरा नाम राज है और आप इस बात बतादू कि मैं मैं संदे के संडे आप लोगों के साथ में live stream में आया और संदे imm? सामको सामको और घरं मैं। तहों इस बिलकुल आपकी सवस्वा किस नान है तो बेलकुल आपकी साथ रामंत्रित है तो चलोब वीदियो को जाज़ा नमीझ करते हुए में आपको डिस सेटिंग के बारे मताता हूं और चलो चलते हैं डिस के पास दोस्तों जैसा कि आपको छूटी सी डिस दिखाई रही है डिल फुट की डिस यह डिडी फ्री डिस से बीडी फ्री डिस से पाक से 38 तर साथ ही साथ बदर से 26 लगा है यह जो है त्रेपन डिग्री पर सेट है यह अभी किसी पर सेट नहीं है फ्री है देखा जाया तो बैसे 7 कि आपको जो को दिखाई रहा है मलटी सेट अब यह चेशफट प्राइम फोकस की दिस अ जैम्स वाली इस पर मैं रख्का मलटी सेट यह डेडी फ्री डैस यह चार फुट की प्राइम फोकस का सथी डिग्री लगा है एक यह साह साथ दैस अरmoreक मेरे बदर सेट जो दिखाय दिरहा है है हमारे डिटी फ्रीडिस सी बेंड में जिसको हम कहते है जूसet 17 और साथी साथ में ये आपको जो दिखाय के रहा है जूसे वे जूसे आ środ एक वि uns बेंड में चलता है ऐसे यह की बैउ असे यह वी से जैन्ट करियो Your यदि आप लगा देंगे तो एपस्टार से इविन मिलेगा और स्काइनियट मिलेगा आपको की यू बेंड में यह इंटल से 20 जिसको और सब्सक्राइब कहते हैं तो मैं सी की बारे में आज आपको पूरे विस्तार से बताऊंगा वीडियो फुल बाउच करना वीडियो तोड अब अब को जीशाट 30 सेट करना है तरा सी डिग्री जीशाट 30 आप आराम से सेट कर ले उसके स्टॉंक टीपी में आपको अभी बताऊंगा सारी चीजे बताऊंगा तो जीशाट 30 जो है वो हमारी सेंटर वाली एले जो जो आपको यहां से इस तरफ जो दूसरी नंबर की दिखाई दे रही है जिस पर टीना का जो डिपबा लगा हुगा है तो वो हमारी सेट 30 है तो उसको पहले हमको वो सेट करना पड़ेगी वो जब सेट हो जाए उसके बाद में फिर हम आपको साइड एले वी के बारे में सेट करते है तो इसका क्या फंडा रहता है मैं आपको लगाना है 93 यानि कि जी सेट 17 सेट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा अब आप भाई कहेंगे कि जी सेट 17 तो जी तेरा सी होगे तो 93 इस तरफ आएगा काईदे से इसी तरफ आना चाहिए बट होता क्या है जब हम मल्टी सेट अप करते तो हमें सा अपोजी डारेक्शन में चलता है तो हमारा डीडी फ्रीडेस यानि कि इस तरफ आता है तो हमें इदर सेट करना चाहिए लेकिन वो इदर सेट करते हुए हमें इस तरफ सेट करना पड़ेगा यह हमारा डीडी फ्रीडेस है 93 डिगरी सी बेंड का जिसको जी सेट 17 कहते हैं तो यह हमारा इस तरफ लेकिन वह इस्तरफ इसलिए आ रहा है क्योंकि वह यहां से तरंगे ऐसे रिफ्लेक्ट हो करके इस्तरफ पड़ रही है तो यह हमारा सेट हो गया हमारा जी सेट थर्टी यानिकि सीवेंड का डीडी फ्रीडिस सेंटर में आपको पता ही है जी सेट थर्टी लगा हुआ है 13 उस तरफ से आते हुए यहां से रिफ्लेक्ट हो करके इस तरफ जाएंगे तो यहां से रिफ्लेक्ट हुई तो 76 डिगरी हमारा कब आया कहां पर आया यह 83 के ज़िश्ट बाजू में उसके बाद में ऐसे यह 68 है तो और इस तरफ आना चाहिए काईदे से बट वह इस तरफ इस इस लिए आया क्योंकि यहां से 68 डिगरी की करने यहां से रिफ्लेक्ट हो करके उस तरफ जाएंगे उधनी दूर ठीक है न और तो हमारा क्या होगा है सेंटर में 83 होगे स्टरफ सी बेंट का 93 हो गया इस तरफ हमारा 76 हो गया और साथी साथ में हमारा 66 हो गया तो आपको समझ में और घ्रफ तो करने से बाद में आपको कि आपको इतना समझ में आ गया ऊगर उसके बाद में आपको बाते तो तो आई हो साथ मेरे डिन मेडें साफ नहीं दिखाए साड़े वार्य में यह तिस एंस सब्सक्राइब यह देख सकते हैं, सब के डिस्के वार, यह पूरे खटे कम्बाइन होकर के मेरे डिस्की सीच, आर्ट पोर्ड के डिस्की सीच में चले गए हैं दोस्तों, मैं आपको नाप की बताता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह मेरे जी सेट 30 है, 13 सी डिगरी, तो मैं बल्कुल पास से बताता हूँ, यह आपको जो नट दिखाई दे रहा है, यह जो आपको नट दिखाई दे रहा है, बल्कुल अपना इंची टेप, और यहां से आप देख सकते हैं, बल्कुल करीब से मैं आपको बताऊंगा, कि य आप इसके बाद में यह आपको 68 डिगरी है, तो इसका जो इसका जो सेंटर मिला है, तो आप देख सकते हैं, इसका जो सेंटर मिला है, वो हमें मिला है साड़े पांच पर, यह साड़े पांच इंच पर, ठीक है न, इसका सेंटर साड़े पांच पर इंच पर मिला है, यह हम करना हमको सिवन का तो इसके लिए क्या करते हैं तो दोस्तों यह आप देख सकते हैं कि यह इसका जो सेंटर है वुलकुल एलन भी का सेंटर यहां से लेकर के यहां तक यह हमारा सीवन का है में और इसका पूरा मीजर्मेंट बता हूँ तो आपको पूरा बता ता अब इसका पूरा सेंटर यदी में आपको बता हूँ तो इसका जो सेंटर है यहां से देखीगा इंची टेप देखना आप थोड़ा इंची टेप है विसेज ध्यान देना इसकी सीध में कितना इंच आ रहा है आप देखते जाना तो इसका जो सबसे लाष्ट की जो हमार 80 डिग्री है तो यहां पर इसका सेंटर हो रहा है इस जो छेद है हमारा बुलकु इसके सेंटर से यहां से इसके सेंटर से लेकर के इसके सेंटर तक अठारा इंच जा रहा है और सबकी आप इसकी सीध में यह आ रहा है इसकी सीध में क्या आ रहा है यह आप आराम से सहूलियस से से सेट कर सकते हैं अब मैं आपको ब्लकुल कौने से लेकर के कौने तक का बत तो मैं आपको बताए दे रहा हूं आप आराम से समझ में आ जाएगा आपको पूरा दिखाई दे रहा है यहां से लेकर के मैं यहां से यहां से यहां से यहां से यह लाश्ट वाली LNV तक लेकर के गया तो आपको दिखाई दे रहा है LNV हमारी खताम हो रही है 23 पर 23 पर ने और ले है तो आप आराम से 660 को सी सीद में कौना सी अरन हैं तो आराम से आप कर सकते हैं में फिर से बता हूं उसके बार से मज़ते हैं इस पर दोस्तों चैसा कि आपको दिखाई प्रिम आजब है यह बोरे क पम ड़ा मेरा है यह स्कोर्ण फरप और ऐख disappear ऑ् Surface task ette की दिनिक in but का 6 की दिकिंप जो जान खरके पहले आप तो आँसे जान काई हम तो इस oll Και यह पोह कर दुचान को दें लोरी ए मैं तो यहां संधय के बाद मैं अपर set 30 पर signal यह जी सेट 30 जी सेट 30 अमने सेलेट कर लिया और यहां से हम इसको blue button press करते हैं और यहां से इसको blind scan से हम auto scan करते हैं देखते हैं हमको किने channel receive होते हैं वीडियो फुल watch करना अंत तक देखना वीडियो थोड़ा लंबा हुरा इसके लिए माफी चाहूंगा यह हमारी टीबी का पेके जा चुका है जो कि स्क्रिमल मूड में रहता है तो यही इसकी स्टॉंग टीपी मान के चलें तो आपको अभी मैं आपको स्टॉंग टीपी कुल मिला के अम देखते हैं हमें कितने चेनल प्राप्त होती जैटलाइट पर यह वम सरыл समस्य भर है कि कभी चैनल इस पर शोचोंगा करो लुदिवी ऑस आप चलने लगते हैं तो आप इसके लिए आप इसा न समझें घ els यह यह हमारी डिस्स हिल गई है बलकि ऐसा नहीं है इसमें अपने आपी चैनल फ्लक्शुरेट भी होने लगते हैं और सही भी चलने लगते हैं तो यह इसमें अमिसा शुरुआ से समस्य बने यह कॉलकाता टीवी आ चुका है हमारे सामने आप देख सकते हैं जी सैट थर्टी की ओ आफ ही चाहूंगा यह में चुन का पेकेज भी आ चुका है टीवी आ हाला कि आपके सामने फ्लेस भी हो रही है अगर आप चाहें तो यहां से भी कर सकते हैं कि यह देखते जाएं कि नियूज का नियूज इस्टेट के पेकेज आ चुका है कुल सततर चैनल हमको अभी तक रिसीव हुए है मल्टी सेटाप इसलिए थोड़े से चैनल हमें सभी सैटलाइट को कम मिलते हैं कि वीडियो लंबा हो रहा है इसके लिए मैं इसको यहीं पर और टैस केनिंग को रोके दे रहा हूं और मैं आपको इस्ट्रॉंग टीपी और दिये देता हूं कि यह देखे कास्तूरी बगेरा यह चैनल आ चुके हैं कि देखेगा हमें अभी तक 100 चंगन मिल चुके थे चैनल लेकिन मैंने बीच में ही रोक दिया है वीडियो लंबे होने के कारण यह आप देख सकते ही यह ईटीवी का पेकेज यह ईटीवी पर सिगनल फुल फाक आ रहा है हमारा सतर परसेंट के आसपास और मैं इसकी स्ट्रॉंग टीपी में आपको बताए दे रहा हूं यह इसकी स्ट्रॉंग टीपी जो है वो आपको दिखाए दे रहे हैं दस आट सो पंचानुए और यह उरिजॉंटल तीस जार यह इसकी स्ट्रॉंग टीपी है इस पर आप सिगनल ले आई है यह हमारे तिरासी डिग्री जी सेट थर्टी की स्ट्रॉंग टीपी है 10895 horizontal 30,000 अगली सेटलाइट आप हमारी दोस्तों हमारी अगली सेटलाइट जो है वो है 68 डिगरी इंटल सेट 20 जिसको हम कहते हैं और उसको आप देख सकते हैं स्केनल लाना है और यदि हम इस पर सकनिंग करते हैं तो हमको देखते हैं हमको कितने चैनल रसीब होते हैं मल्टी जैटाप है हमारा जैसा कि आपको पता है इस पर हम ओटर स्केनिंग करते हैं देखते हैं हमको किटने चैनल रसीब होते हैं इसको ब्लाइंड स्केन करता हूं और वीडियो फुल वाच करना भाईयों वीडियो थोड़ा लंबा होगा उसके लिए माफी चाहूंगा यह हमारा इंटल सेट ट्वेंटी अर्सा डिग्री क सेटलाइट है और इस पर हमें कमी चैनल प्राप्त होंगे क्योंकि मल्टी सेट अप में कमी चैनल प्राप्त होते हैं सबसे ज़्याद आपको जी सैट थर्टी और साथी साथ आपको एफ स्टार सेविन के ज्यादा चैनल रसीब होते हैं तो यह देखीगा आपको यह भी ए आ गया है टेपी आपके सामने आ रही है अभी तक कुल तेरा चैनल रसीब हो चुके हैं यह देखेगा उन्नेश चैनल तो भाई हो बड़ी मैनस से वीडियो बटनाते हैं अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब में किया है तो सब्सक्राइब पर लीजी वैल आइकन कौन कर देना जिससे डीटेस समझनी नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले और लाइक कर देना कमेंट्स करना सारी हुए अब हमारी सैटेलाइट है एपिस्टार सेवेन 16 डिग्रीस त तो उसकी में स्ट्रॉंग टिपी सबसे पहले आपको बताता हूं इसकी स्ट्रॉंग टिपी जैसा कि आप देख सकते हैं इसकी स्टाॉंग टिपी जो है वह है 383 वर्टिकल 8000 तो इस पर आपके यह देख सकते हैं सिगनल बहुत अच्छे आ रहे हैं यह देख सकते हैं तो इस पर आप सिगनल लेके आने हैं आपको और अच्छे की अपको नहीं चेला करता हैं और इसमें ओधर सकने करते हैं तो ने चैनल रिसी रहे होते हैं सैटलाइ्ट पर तो मैं इसको ब्लाइंड सकन कि यह देरहा हूं और यहां से इसको उटराइन करता हूं स्टार्ट तो वीडियो थोड़ा लंबा और उसके लिए माफी चाहूंगा तो कुल मिला कि मुझे इस सैटलाइट पर पचास चैनल मल्टी सैटप में मिल जाते हैं जिसमें बच्चों के लिए बहुत अच्छे कार्टून चैनल है हिंदी वासाम है तो साथी साथ अच्छे प यह अभी तक मीरे चैनल को सब्सक्राइब निकिया सब्सक्राइब भी कर देना और बेल आइकन कौन कर देना जिससे डीट्या संबंदी नोटिविकिशन मेले सबसे पहले यह कुंती पर यह नेपाल के HD quality के चैनल है काफी अच्छी quality आती है इन चैनलों पर इसमें आपको फिशन टीबी भी मिल जाएगा एक्षन भी मिल जाता है जो कि बिस्की पर चलता है यदि आपके पास में बिस्की वाला सेटप बॉक्स है तो आराम से मज़ा ले सकते हैं आप उसका यह फिशन टीबी का पेकेज भी आचुका है ल्टी एन फैमली यह ड्रामा का अच्छा चैनल है जिस पर हिंदी उर्दू वासा में सीरियल्स आते रहते है कुल मिला के हमें इस सेटलाइट पर लवग पचास चैनल मिल जाते हैं अब में वीडियो ज्यादा लंबी हो रहे हैं इसलिए मैं इसको वीडियो को यहीं पर रोकता हूं और अगली सेटलाइट की और चलते हैं इस पर यह सब टीवी आपको दिखाए दे रहा है एपस्टार से इबन पर यह सब टीवी की फिक्चर कॉल्टी बहुत अच्छी इसमें फिक्चर कॉल्टी बहुत अच्छी है पाकिस्तान के चैनल है लेकिन हिंदी उर्दु वासा में आते हैं देख सकते हैं आप उनंचा चैनल रिसीव हो चुके हैं कुल मिला के हमें इतनी ही चैनल इस पर मल्टी सेटप पर मिलते हैं अब अगली सेटलाइट की और बढ़ते हैं अब हमारी अगली सेटलाइट है डीडी फ्रीडिस सी बेंड में जिसको जी सेट सत्रा कहते हैं उसकी ओटा स्कैनिंग करते हैं ब्लाइंड स्कैन में करता हूं देखते हैं हमको कितने चैनल रसीव होते हैं सेटलाइट पर वीडियो को फुल वॉच करना तभी आपको समझ में आएगा मैं सारी स्टॉंग टीपी और चैनलिस्ट सभी चे कुछ बताता जलाओं आपको दो को स्टॉंग टीपी भी आपके सामने आचकी यह जीरो थ्री नाइन टू फाइव होरिजॉंटल 27500 इस पर आप सिगनल लेकर करके आईए आपके जी सेट 17 सेट हो जाएगा तो वीडियो पूरा देखा करें लाइक कर दिया करें सेयर किया करें कमेंट्स किया करें जिससे आपके उस्सा वर्दन से हमें इंकरेज होते हैं तो भाईयों बड़ी मैनस से वीडियो बनाते हैं जिन भाईयों ने अभी तक म को लिए लाता रहता हूँ मल्टी सेट अप में हमें ज्यादा चैनल रिसीव नहीं हो पाते हैं लेकिन यह है कि फिर भी हम कई सेटलाइटों का मज़ा ले सकते हैं मल्टी सेट अप में तो जिसमें जी सेट थर्टी यानि की 13 सी डिगरी और साथी साथ एफिश्टार सेविन में हमें बहुत ज्यादा चैनल मिल जाते हैं बाकि जो जितनी दूर एलन भी जाती जाएगे उतनी ही हमें कम चैनल तेखने को मिलेंगे तो इसमें अभी तक हमें 12 चैनल मिल चुके हैं अगर आपके पास भी छेपुट की प्राइम पुकर डिस है तो उस पर आप इस परकार का सेट अप बना करके लगा सकते हैं मैंने आपको सारी चीजें बताई इंची टेप के माध्यम से तो उसका स्कीन सॉट लेकर के आप आराम से सहूलियस से आप उसको सेट कर सकते हैं और इसमें मल्टी सेट अप में बस यही है कि आप इस डिसको जादा बार बार नहीं हिला डुला सकते क्योंकि सेट अप बड़ी मुस्कल से तयार हो बाता है और यदि अगर आप एक सेटलाइट के चकर में सारी सेटलाइटों गलवा जाती है तो इसलिए मैं यह वाली डिस पर ज़्यादा छिलकानी नहीं करता हूँ तो कुल मिलाकर के आप देख सकते हैं 16 चैनल हमें सी बेंड जी सेट सत्रा डिडी फिडिस जिसको कहते हैं सी बेंड में तो उस पर हमें चैनल रेसीव हुए है तो वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दिल से आवारी है बस आप लोगों से यही गुजारिस करते हैं कि प्लीज लाइक शियर और कमेंट्स कर दिया करो बहुत मेहनद से वीडियो तेयार करते हैं आप लोगों के लिए समय निकाल कर यह देखेगा कुछ चैनल हमें और प्राप्त हो रहे हैं कुल मिलाकर के अभी तक हमें 24 चैनल रिसीव हो चुके हैं कुल मिलाकर हमें 24 चैनल ही रिसीव हुए इस मल्टी सेट अप में दोस्तों बस आपसे ही गुजारे से अगर वीडियो अच्छा लगा तो फिली लाइक शेयर और कमेंट्स जरू कर देना क्योंकि बहुत महना से बनाते हैं काफी समय लगता है मल्टी सेट अप बनाने में आपको बहुत बारिकी से समझाने का प्रियास किया है अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना ओके नमस्ते जैहिंद वन्दे मात्र